हेलो फ्रेंड्स, मैं अर्चना सिंह आप लोगों का U P P S C U P S C mains के जीएस पेपर नंबर वन में आप लोगों का स्वागत करती हूं। तो आज हम कर रहे हैं M U P P S C U P S C mains का जनरल स्टडी का जो पेपर नंबर वन है उसमें जो एक टॉपिक है पॉइंट नंबर वन, भारतीय संस्कृति के इतिहास में प्राचीन काल से आधुनिक काल तक के कला के प्रारूप। तो आज हम लोग जो कला है, स्थापत्य कला और वास्तुकला, इसमें आधुनिक भारत का लास्ट टॉपिक लेकर आए हैं। इसके बाद जो संगीत, नृत्य और साहित्य, भाषा, ये सब चीज़ें रह जाएंगी, वो हम आगे के टॉपिक में देखेंगे, क्योंकि ये वाला जो पॉइंट है बहुत ही ज़्यादा वास्ट है, क्योंकि इसमें सिंधु घाटी सभ्यता से लेकर आधुनिक भारत, मॉडर्न इंडिया तक के सारे कला के प्रारूप हमें देखने हैं। और मैं इसमें आपको आगे भी क्वेश्चन भी बताऊँगी कि किस टाइप के क्वेश्चन हमारे पेपर में आ चुके हैं और कैसे आ सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे सिलेबस हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं। इससे पहले हम लोगों ने सिंधु घाटी सभ्यता, मौर्य काल, गुप्त काल और जो भी और शैलियाँ थी जैसे बंगाल शैली, गुजरात शैली, इस टाइप की सारी शैलियाँ हमने देख ली हैं। अब हम देखेंगे कि आधुनिक भारत में किस टाइप की स्थापत्य और वास्तुकला स्थापित हुई थी। आधुनिक भारत का यहाँ से मतलब है जब से मुगल सत्ता का अंत हुआ और ब्रिटिश शासनकाल भारत में आया। तो ब्रिटिश जब भारत में आए तो अपने साथ बहुत सारी शैलियाँ भी लेकर आए। ब्रिटिश के साथ साथ फ्रांसीसी और पुर्तगाली भी इंडिया में आए थे, वो भी अपने साथ बहुत सारी शैलियाँ लेकर आए स्थापत्य और वास्तुकला की। तो उनके बारे में हम लोग यहाँ देखेंगे और क्वेश्चन कैसे बन सकता है हमारे एग्जाम में वो देखेंगे। तो जो व्यूवर्स नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और अगर आपने पहले के टॉपिक्स नहीं देखे हैं तो पहले वो जाके देखिए, तब ये आपको प्रॉपर क्लियरली समझ में आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। और पी डी एफ की बात करें तो जैसा कि मैंने बताया था, जब ये भारतीय संस्कृति के इतिहास में प्राचीन काल से आधुनिक काल तक के कला के प्रारूप का टॉपिक प्रॉपर कंप्लीट हो जाएगा तो एक सेट कंपाइलेशन में पी डी एफ में आपको success manch पेज प्लस मेरा टेलीग्राम चैनल है जो success manch पे, उस पे मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगी। तो देखना ये बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले आधुनिक वास्तुकला की बात करें तो स्थापत्य की शक्ति का प्रतीक बन जाने के कारण यूरोपीय देशों द्वारा भारत का उपनिवेशकरण किए जाने का स्थापत्य कला पर भी व्यापक प्रभाव परिलक्षित हुआ। मतलब कि जब जब सल्तनत काल का साम्राज्य था तब उस टाइप की स्थापत्य कला होने लगी, जब मुगल साम्राज्य आया तो स्थापत्य कला में चेंज आ गया। अब ब्रिटिश काल आया तो स्थापत्य कला में क्या चेंज आया वो आज के टॉपिक में हम देखेंगे।
जो उन्होंने भारत को, जो यूरोपीय शक्तियां थी, उन्होंने भारत को पाश्चात्य स्थापत्य शैली से परिचित कराया तथा भारतीय स्थापत्य कला को समृद्ध किया। पुर्तगालियों और फ्रांसीसियों ने इमारतों एवं उपासना स्थलों का निर्माण अधिकांशतः औपनिवेशिक स्थापत्य शैली में किया यहाँ पर, और ब्रिटिशों द्वारा भी भारत पर शासन के आरंभिक काल में इसी नीति का ही अनुसरण किया गया। हालांकि बाद में उनके द्वारा औपनिवेशिक शैली का भारतीय शैली के साथ संश्लेषण किया गया, मतलब इंडिया और पाश्चात्य दोनों की शैली को कंपाइल करके एक नई शैली का निर्माण यहाँ पर ब्रिटिशों द्वारा किया गया। तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ हम मेनली जो तीन टॉपिक यहाँ चर्चा करेंगे, एक पुर्तगाली स्थापत्य कला, एक फ्रांसीसी स्थापत्य कला और एक ब्रिटिश स्थापत्य कला, क्योंकि तीनों ने हमारे इंडिया के स्थापत्य और वास्तुकला को आगे बढ़ाने में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे पुर्तगाली स्थापत्य कला, इन्होंने क्या क्या बनवाया और इनकी जो स्थापत्य कला थी उनमें क्या विशेषताएं थी। तो पुर्तगाल ज़्यादातर जो थे इनका प्रभाव था गोवा, दमन और दीव, दादर, नागर हवेली इत्यादि में इन्होंने अपनी स्थापत्य वास्तुकला का ज़्यादा पर, क्योंकि इनका एरिया ही सीमित था, इनका एरिया ही इसी तक था, बाकी क्षेत्रों पे फ्रांसीसी और ब्रिटिश का अधिकार था, इस वजह से इन्होंने सिर्फ इसी क्षेत्र पे अपना ये प्रभाव छोड़ पाए। पुर्तगाली उपनिवेशवादियों ने अनेक चर्च बनवाए, कैथेड्रल बनवाए, बेसिलिका आदि का इन्होंने निर्माण करवाया, जिन पर पुनर्जागरण, बारोक और रोकोको स्थापत्य कला का प्रभाव था। ये जो ब्रिटिश पुनर्जागरण, जो कि नया आधुनिक युग आरंभ हुआ था, प्रेस का आविष्कार होने लगा था, जनता जागरूक होने लगी थी, बारोक और रोकोको दो शैली है स्थापत्य कला की जो यूरोप में प्रचलित है। तो ये हमें ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये यूरोपीय है बस। हाँ, ये पुर्तगाली यहाँ पर लेकर आए थे और पुर्तगालियों की जो इमारतें बनी हुई हैं, चर्च बने हैं, कैथेड्रल बने हैं, ये सब इन शैलियों में इनका प्रभाव ज़रूर झलकता है, दिखता है। पुर्तगाली स्थापत्य कला के उदाहरण की हम बात करें तो यहाँ पर पुराने गोवा के चर्च तथा कॉन्वेंट्स हैं। यहाँ पर गोवा में बॉम यीशु की बेसिलिका यहाँ देखी जा सकती है और दीव में संत पॉल कैथेड्रल है। ये सब ये इसकी स्थापत्य कला के नमूने हैं जो कि पुर्तगाली स्थापत्य कला के हैं, तो ये आप एग्जाम्पल में डाल सकते हैं। आगे देखते हैं, जैसे कि सेंट कैथेड्रल का ये जो चर्च है ये आप देखो गोवा में है, ये इस टाइप से बना है। यहाँ तिकोने शेप में इस टाइप से बनाई जाती थी और उसके ऊपर मीनारें भी बनाई जाती थी। पुर्तगालियों द्वारा औपनिवेशिक क्षेत्र में निर्मित पुर्तगाली शैली के आवास गृहों की विशेषताओं में विशिष्ट रूप से बड़ी और अलंकृत खिड़कियां होती थी। ये जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, ये कलर चेंज करके मैं आपको दिखाऊंगी तो आपको दिखाई देगा। ये देखिए बड़ी खिड़कियां और यहाँ पे अलंकृत यहाँ खिड़कियां कितनी बड़ी बड़ी यहाँ पे बनाई गई हैं।
और बंद बरामदे व ड्योरी होती थी। जो इनके बरामदे होते थे वो बंद होते थे। कृत्रिम काष्ठ निर्मित आंतरिक छतें होती थी, मतलब कि लकड़ी की बनाई हुई छतें होती थी। उज्जवल रंगों से रंगी हुई भीतरी दीवारें होती थी इत्यादि। तो मतलब कि चमकीले रंगों से रंगी दीवारें यहाँ पर बनाई जाती थी। तो इसको आप अलग अलग विशेषताओं के रूप में देख सक लिख सकते हैं और अगर आप कंपाइल करके एक साथ लिखना चाहते हैं तो इसे एक साथ भी लिख सकते हैं। तो पुर्तगाली शैली में अगर आप ये लिखेंगे, जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, तो पूरा एक डेढ़ पेज का यहाँ पे एग्जाम आपका पूरा आंसर यहाँ बन जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, फ्रांसीसी स्थापत्य शैली। फ्रांसीसी स्थापत्य शैली में क्या नई चीज़ थी? तो फ्रांसीसी जहाँ पे अपना शासन करते थे, ऑब्वियस है कि उनकी स्थापत्य शैली वहीं उसी जगह पे झलकती होगी। तो उन्होंने मुख्यतः जो पौंडीचेरी में अपना शासन किया था, तो वहाँ पे उनकी जो भी स्थापत्य शैली वास्तुकला है वो वहाँ झलकती थी। फ्रांसीसी स्थापत्य शैली पौंडीचेरी जैसे पूर्व फ्रांसीसी उपनिवेश में वर्तमान में स्पष्ट रूप से दृष्टिगोचर, जो भी चीज़ें उन्होंने पहले बनाई थी वो आज भी वहाँ पे हैं, तो वो हम वहाँ देख सकते हैं जाके। फ्रांसीसी जो थे ग्रिड पद्धति, स्पष्ट खंड, लंबवत गलियां, विशाल आहते, पौंडीचेरी के वाइट टाउन या विले ब्लांच की प्रमुख ये विशेषताएं थी। मतलब ये सारी जो शैलियां हैं, अब इसको प्रॉपर वे में आ, ये जो यूरोपीय शैलियां हैं, ये ग्रिड पैटर्न जो होता है, स्पष्ट खंड होता है, लंबवत गलियां होती हैं और वाइट टाउन होता है, विले ब्लांच होता है, ये सारी शैलियां हैं यूरोप की, ये फ्रांसीसी स्थापत्य कला में झलकती हैं। तो आपको ये एज it is याद रखना पड़ेगा यहाँ पे। अब हम अगर उदाहरण की बात करें तो पौंडीचेरी की डूमा स्ट्रीट में जॉन ऑफ आर्क की प्रतिमा, कराईकल में नियोगोथिक शैली में निर्मित ओवर लेडी ऑफ एंजल गिरजाघर और चंद्रनगर के सेक्रेड हार्ट गिरजाघर आदि जो है वो फ्रांसीसी शैली में स्थापित फ्रांसीसियों द्वारा एक प्रमुख स्थापत्य कला का उदाहरण हम यहाँ कह सकते हैं। आगे और बात करें तो ये आप देख सकते हो चन church of sacred heart of Jesus Pondicherry में है। इसका आप देख सकते हो कि किस तरह से यहाँ बनाई गई है, चौकोर यहाँ बनाए गए हैं, ये दो पिलर टाइप में यहाँ बनाए गए हैं, लंबवत टाइप में। तो देख लीजिए यहाँ पे फ्रांसीसी शैली के अधिकांश आवास गृहों में फ्रांसीसी प्रकार की शटर युक्त खिड़कियों से सुसज्जित नक्काशीदार तोरण और स्तंभली दृष्टिगोचर होती है, दिखाई देती है। यहाँ पे जो भी आ, तोरण जो दरवाजे बनाए जाते थे वो यहाँ पर नक्काशीदार बनाए जाते थे, उस पे अलंकरण किया जाता था और खिड़कियाँ यहाँ पे भी बड़ी बड़ी ही बनाई जाती थी। इनमें ऊंची दीवारें तथा कई आंगन भी होते थे। आप यहाँ देख सकते हो कितनी ऊंची ऊंची दीवारें यहाँ पर बनाई गई हैं इस शैली में।
चलिए नेक्स्ट बात करें जो कि सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट है हमारे इस लेक्चर का, ब्रिटिश स्थापत्य कला। क्योंकि फ्रांसीसी और पुर्तगाली था, उनका एरिया बहुत लिमिटेड था, उनका काल भी बहुत सीमित था, तो उन लोगों ने बहुत ज़्यादा अपना प्रभाव नहीं डाल पाए थे। बट ब्रिटिश जो थे उनका काल भी लंबा था, उनका एरिया बहुत वास्ट था, ऑलमोस्ट पूरी इंडिया पे इन्होंने कवर किया हुआ था। तो उनका एरिया देख लेते हैं उन्होंने क्या क्या करवाया। तो भारतीय स्थापत्य कला पर सर्वाधिक स्थायी प्रभाव जो है ब्रिटिश स्थापत्य का पड़ा था। उनकी विरासत जो थी वो कोलकाता, चेन्नई, दिल्ली इत्यादि नगरों में निर्मित दीवारों तथा अवसंरचनाओं में वर्तमान समय में भी स्पष्ट रूप से यहाँ पे दिखाई देती है। तो चलिए देख लेते हैं। तो इन्होंने मेनली दो शैलियों को दो शैलियों के बारे में बताया था, जिसे नॉर्मली आप लोग गॉथिक शैली का हमने नाम सुना होगा, तो इसे नॉर्मली विक्टोरियन गॉथिक भी कहते हैं, गॉथिक भी कहते हैं, आर्ट डेको भी कहते हैं। तो ये नाम आप याद रखेंगे। तो दो शैलियाँ इन्होंने बनाई थी, एक तो ये रही विक्टोरियन गॉथिक और एक हम आगे जो करेंगे ये है नव रोमन शैली। दो शैलियाँ इन्होंने की थी, तो दो शैली आप याद रखेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले देखते हैं विक्टोरियन गॉथिक शैली या आर्ट डेको में इन्होंने क्या कहा था, कैसे इन्होंने बनाया था, कैसे इन्होंने इसकी स्थापना की थी। तो इसे विक्टोरियन शैली भी कहा जाता है, इसे गॉथिक शैली भी कहा जाता है, इसे विक्टोरियन गॉथिक भी कहा जाता है और आर्ट डेको भी कहा जाता है। आ, इसे इंडो गॉथिक भी कह ली, इंडो गॉथिक से इसे लिया भी गया है। इंडो गॉथिक शैली हिंदुस्तानी, फारसी और गॉथिक शैलियों का ये साधारण मिश्रण है, जो विक्टोरियन, इसे इंडो गॉथिक भी कहते हैं और विक्टोरियन गॉथिक भी कहते हैं। इस शैली के अंतर्गत बनी जो इमारतें हैं इनकी संरचना बहुत बड़ी है तथा इनका क्रियान्वयन भी बड़े स्तर पर होता था। इंडो इस्लामिक वास्तुकला की तुलना में इंडो गॉथिक शैलों की दीवारें बहुत पतली होती थी। तो ये आप इसकी विशेषताएं देख लीजिए और ऐसे ही आपको एग्जाम में लिखना है। इसकी जो शैली में मेहराबें होती थी वो नुकीली होती थी। आपने देखा होगा मुंबई का जो छत्रपति शिवाजी एयरपोर्ट है वो बना हुआ है गॉथिक शैली में, तो वो कुछ इस टाइप से, ये इस टाइप से नुकीली दीवारें टाइप में बना हुआ है इस टाइप से, तो ये नुकीली होती थी मेहराबें। इस शैली की सबसे शानदार विशेषताओं में एक है मकान में बड़ी बड़ी खिड़कियों का होना। तो यहाँ भी खिड़कियाँ बहुत बड़ी बड़ी होती थी। चर्च को क्लूज ग्राउंड योजना के आधार पर यहाँ बनाया जाता था। आगे हम बात करेंगे तो ये ब्रिटेन के उन्नत संरचनात्मक इंजीनियरिंग मानक का पालन करने वाली शैली है। ये आप देख लीजिए जैसे ये दिखाया गया है, ये इस टाइप से शैली बनाई जाती थी। पहली बार इस शैली में मकान निर्माण में स्टील, लोहा, कंक्रीट, गारे का इस्तेमाल शुरू हुआ। तो सबसे पहले जो हमारे बनाए जाते थे वहाँ स्टील, लोहा, कंक्रीट, गारे का इस्तेमाल नहीं होता था। जब ये लोग आए और गॉथिक शैली में ही मेनली ये मटेरियल यूज़ होने लगा, स्टील, लोहा और गारे का मटेरियल इनकी ब्रिटिश शैली में यूज़ हुआ। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये है विक्टोरिया मेमोरियल हॉल और ये है सेंट पार्क कैथेड्रल कलकत्ता का। तो ये आप दोनों शैलियों में डिफरेंस यहाँ पर देख सकते हो। चलिए देखते हैं नव गॉथिक शैली, जिसे इंडियन, मतलब इसके नाम बहुत ज़्यादा है तो इसमें कंफ्यूज बिल्कुल मत होना। नव भी कहते हैं, इंडो भी कहते हैं, विक्टोरियन भी कहते हैं, तो इस टाइप से नव गॉथिक शैली में मुंबई का सचिवालय, विश्वविद्यालय, उच्च न्यायालय जैसी कई इमारतें बनी हैं जो तत्कालीन वणिक वर्ग को पसंद आई थी। इस शैली का सबसे अच्छा जो उदाहरण हम कह सकते हैं वो मुंबई का छत्रपति शिवाजी टर्मिनल है, जैसे कि मैंने आपको बताया, जो कभी Great Indian Peninsula Railway Station Company का स्टेशन और मुख्यालय भी था। इसे दो हज़ार चार में विश्व विरासत सूची में भी शामिल कर लिया गया है। आगरा के Saint John Saint John College, Allahabad विश्वविद्यालय जिसे मेयर कॉलेज भी कहा जाता है, और मद्रास उच्च न्यायालय के निर्माण में ये शैली निखर के सामने आई है। तो ये जो इसमें पॉइंट्स दिए हुए हैं इसको सब आप अलग अलग सेपरेट करके भी लिख सकते हो कि ये इसके एग्जाम्पल हैं। छत्रपति शिवाजी टर्मिनल है और आगरा का सेंट जॉन कॉलेज है, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी है, मुंबई का सचिवालय है, विश्वविद्यालय है, उच्च न्यायालय है, ये सारी चीज़ें इस शैली के अंतर्गत आई हैं। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे नव रोमन शैली के बारे में। तो नव रोमन शैली जो है वो अभी हमने नव गोथिक शैली के बारे में देखा, अब नव रोमन शैली, और ये भी ब्रिटिश द्वारा ही लाई गई थी। उन्नीस सौ ग्यारह के उपरांत अंग्रेजी राज द्वारा कराए गए निर्माण नव रोमन शैली या नव शास्त्रीय शैली के अनुसार कराए गए थे। एडविन लुटियन और हर्बर्ट बेकर द्वारा की गई दिल्ली की वास्तुकला इस शैली का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है। तो आप जानते हैं कि दिल्ली का जो नक्शा किसने तैयार किया था, तो ये प्री का क्वेश्चन होता है कि एडविन लुटियन और हर्बर्ट बेकर ने। इसे हिंदुस्तान के रूम के रूप में वर्णित किया जाता है। इस चरण की विशेषताएं इस प्रकार हैं। तो इस जो शैली है नवरोमन शैली, इसकी जो विशेषताएं हैं वो निम्नलिखित हैं जो मैं अब बताने जा रही हूँ। निर्माण अनजान और बिना किसी रुचिकर विशेषताओं वाले होते थे, मतलब कि नॉर्मली निर्माण होते थे, बहुत ज़्यादा आकर्षक इसमें नहीं कुछ किया जाता था। ये वास्तुकला के सभी शैलियों का संगम था, जिसे जिस कारण इस शैली में संकुलन था और कलात्मक अभिव्यक्ति के अवसर संकीर्ण थे। मतलब कि यहाँ पर क्या था कि आ, कहीं यूरोप से कुछ ले लिया, कहीं इंडिया से कुछ ले लिया, कहीं कहीं से कुछ ले लिया, तो यहाँ पर सबका मिला जुला रूप था। तो इसकी खुद की अपनी कोई नॉर्मल विशेषता नहीं थी, इसने हर जगह से कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ पॉइंट उठाए थे।
निर्माण कार्य के संकर पद्धति प्रकृति के नाते सादगी, आधुनिकता और उपयोगिता से अधिक समझौता यहाँ पर किया गया था। मतलब कि यहाँ पर जो भी निर्माण कार्य हुआ था वो आधुनिक रूप में हुआ था, उसकी हम ज़्यादा से ज़्यादा उसको उपयोग कर सके और सिंपल वे में हुआ था, कोई अलंकरण नहीं, कोई सजावट नहीं, कोई कुछ नहीं, बहुत सिंपल वे में इसका निर्माण किया गया था। और चक्राकार भवनों पर अधिक ध्यान दिया होगा, जैसे आपने संसद भवन को देखा होगा राउंड में है इस टाइप का, तो इस टाइप की चीज़ों पर यहाँ पर ज़्यादा ध्यान दिया गया था, राउंड चीज़ों पर। आ, जो भी चीज़ें बनाई जाती थी वो ऑलमोस्ट देखा जाता था कि राउंड होना चाहिए उसका शेप। पश्चिमी वास्तुशिल्प डिज़ाइनों को साकार करने के लिए प्राच्य रूपांकनों का अत्यधिक प्रयोग किया जाता है। मतलब कि ईस्ट से जो चीज़ें ले सकते थे इस शैली के अंतर्गत अपना लंदन से, तो वहाँ से लेके ये लोग इस शैली के अंदर यूज़ करते थे। औंधे और ऊपर उठे हुए गुंबद की अवधारणा इस चरण के दौरान प्रचलित की गई। इसे सर्वोच्च न्यायालय और राष्ट्रपति भवन के शीर्ष पर देखा जा सकता है, जैसे आप ये देख रहे हैं। तो ये है एडवर्ड लुटियन का चित्र और यहाँ है ये सर्वोच्च न्यायालय, ये ऊपर वाला और नीचे वाला है आपका संसद भवन। तो ये आप प्रॉपर देख सकते हो। देखिए राउंड शेप में बनाया हुआ है, इसके ऊपर ये जो है वो गुंबद के तौर पर रचना की गई है। तो ये सब मेन विशेषताएं हैं इस शैली की, नव रोमन शैली की। तो चलिए अब हम इसमें एक एग्जाम क्वेश्चन आ सकता है कभी कभी कि आइबेरियन और गॉथिक वास्तुकला के बीच अंतर बताइए। तो आर आइबेरियन जो शैली होती थी नॉर्मली पुर्तगालियों द्वारा यूज़ की जाती थी और गॉथिक शैली होती थी वो ब्रिटिश द्वारा यूज़ की जाती थी। तो हम तो अंतर देख लेते हैं, मेनली अगर एग्जाम में आ जाता है तो आप ये बताइए। अगर क्वेश्चन ऐसा आता है कि पुर्तगालियों और ब्रिटिश शैली के बीच में अंतर बताइए तो आप इस तरफ से लिख सकते हो, और अगर फ्रांसीसी और ब्रिटिश के बीच में आता है तो आपको जो मैंने विशेषताएं दी हैं उसके हिसाब से आप अंतर आप खुद कर लोगे। तो चलिए देखते हैं, आधार हम देख लेते हैं। और ऑब्वियसली जब भी हम आंसर लिखते हैं अंतर वाला तो आधार आप लिखेंगे तो ये छोटे बच्चों जैसा आंसर नहीं लगेगा, क्योंकि अगर सिर्फ आप दो बीच में लाइन खींच के और ये आइबेरियन वास्तुकला गॉथिक वास्तुकला के बारे में दे देते हैं डिफरेंस, तो ये आंसर थोड़ा अट्रैक्टिव नहीं लगता है। तो अगर आप अब जो नया आंसर का पैटर्न है उसमें आपको आधार ज़रूर लिखना होता है कि आप किस आधार पे इसकी इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, इसकी व्याख्या कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे प्रयुक्त सामग्री। तो आइबेरियन जो वास्तुकला है उसमें पुर्तगालियों द्वारा प्रयोग की जाने वाली मुख्य निर्माण सामग्री ईंटें थी और छतें और सीढ़ियों के लिए लकड़ी का प्रयोग किया गया था। तो आप समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे मेनली ईंटों का प्रयोग किया गया था और छत और जो सीढ़ियाँ बनती थी वो लकड़ी का यूज़ करके बनाई जाती थी।
गॉथिक शैली में लाल बलुआ पत्थर और मोटे चूने का यहाँ पर उपयोग, मोटे चूने पत्थर का प्रयोग यहाँ पर किया गया था। नेक्स्ट हम देखते हैं संरचनात्मक विविधताएं में क्या क्या है। तो पुर्तगालियों ने अपनी पश्चिमी परंपराओं को जारी रखा और किसी भी संरचनात्मक विविधता का प्रचलन नहीं किया। मतलब कि जैसे पुर्तगाली अपने यहाँ से शैली लेकर आए थे वैसे ही उन्होंने एज it is use किया, कुछ नया इन्होंने यहाँ पर ट्राई नहीं किया। अंग्रेज़ों ने वास्तुकला की इंडो गॉथिक शैली को उत्कर्ष पर पहुंचाते हुए भारतीय रुकाम रूपांकनों और शैलियों को अपनाया। मतलब अंग्रेज़ों ने अपनी शैली तो यूज़ की ही, प्लस उन्होंने इंडिया की जो मुग़ल साम्राज्य की या दिल्ली सल्तनत की या उससे पहले की जो भी शैलियाँ थी उसको भी यहाँ पे इंक्लूड किया अपनी वास्तुकला शैली के साथ, और इंडो गॉथिक शैली नामक नई शैली बनाई और उसको यहाँ पर यूज़ किया। तो ये मेन डिफरेंस आप यहाँ पर लिख सकते हो। और भी जो आपने अभी हम मैंने आपको ऊपर विशेषताएं बताई हैं तो उसको यूज़ करके यहाँ डिफरेंस आप लिख सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर कोई भी डाउट है, किसी भी पॉइंट में कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो वो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछें, मैं उस डाउट को नेक्स्ट लेक्चर में ज़रूर क्लियर करूँगी। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए please like share subscribe our channel. Thank you, thanks for watching success manch.